Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम लोग वर्ल्ड ज्योग्राफी की टॉपिक वाइज सीरीज़ में फिफ्टींथ टेस्ट कंप्लीट करने वाले हैं, या फिर आप लोग इसे पंद्रहवां टॉपिक कह सकते हो। एक्चुअल में तो ये चौदहवें टॉपिक का सेकंड पार्ट है, ठीक है। अब इसके कई सारे नाम मैंने आपको दे दिए हैं, आपको जो इस टॉपिक का नाम अच्छा लगे उसी तरीके से इसको आप पढ़ सकते हैं। वेल स्टार्ट करते हैं। एशिया महाद्वीप का सेकंड पार्ट है। फर्स्ट क्वेश्चन के साथ शुरू करेंगे। निम्नलिखित में से कौन दुनिया की सबसे प्राचीन और गहरी झील है? इससे पहले एक इन्फॉर्मेशन दे देती हूँ, फर्स्ट पार्ट भी देख लीजिएगा और फर्स्ट पार्ट से पहले जितनी भी वीडियो चल चुकी हैं वो भी देख लीजिएगा, ठीक है। सो, जो न्यू स्टूडेंट्स हैं उनकी बात कर रही हूँ, बाकी तो ओल्ड सारे रेगुलर देखते ही आ रहे हैं, ठीक है। तो इसके ऑप्शंस हैं बैकाल झील, कैस्पियन सागर, पेंगा पेगांग झील या फिर टोबा झील। क्वेश्चन एक बार फिर से पढ़ देती हूँ। निम्नलिखित में से कौन दुनिया की सबसे प्राचीन और गहरी झील है? आपके ऑप्शंस हैं बैकाल झील, कैस्पियन सागर, पेंगांग झील या फिर टोबा झील। So correct answer is Baikal झील। Option number A is correct. Baikal झील दुनिया की सबसे प्राचीन और गहरी झील है। यह झील रूस के साइबेरिया क्षेत्र के दक्षिण भाग में स्थित है। यह मीठे पानी की झील है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन क्षेत्रफल के हिसाब से विश्व की सबसे बड़ी झील है? योर ऑप्शंस आर बैकाल झील, कैस्पियन सागर, पेंगांग झील या फिर टोबा झील। अगेन वही सारे ऑप्शंस दे दिए गए हैं, लेकिन आंसर डिफरेंट है। That is Caspian Sagar. Option number B is correct. Caspian Sagar मध्य एशिया में स्थित झील क्षेत्रफल के हिसाब से विश्व की सबसे बड़ी झील है। तो इसकी स्थिति कहाँ पर है ये भी आप लोगों को पता होनी चाहिए। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा देश कैस्पियन सागर से सीमा बनाता है? योर ऑप्शंस आर तुर्कमेनिस्तान, कजाकिस्तान, रूस या फिर उपरोक्त सभी। डेफिनेटली तीनों ही कंट्री बनाते हैं, इसलिए आंसर हो जाएगा डी। इसके अलावा और कौन से कौन से कंट्री हैं कैस्पियन सागर से सीमा बनाने वाले? तुर्कमेनिस्तान, कजाकिस्तान, रूस, अजरबैजान, ईजा सॉरी ईरान कैस्पियन सागर के तटवर्ती देश हैं। यह खारे पानी की झील है। कैस्पियन सागर के बारे में बात हो रही है। नेक्स्ट है, अरल सागर निम्नलिखित में से किन देशों से घिरा हुआ है? आपके ऑप्शन हैं इराक, ईरान या फिर रूस और मंगोलिया या फिर कजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान या फिर टर्की और सऊदी अरब। तो गाइस जो करेक्ट आंसर है वह है कजाकिस्तान और Uzbekistan. Option number C is correct. Aral Sagar, मैंने ऊपर अरब सागर तो नहीं पढ़ दिया था, अगर पढ़ दिया हो तो अरल है, ठीक है। अरल सागर मध्य एशिया में स्थित एक झील है जिसके बड़े आकार के कारण इसे सागर कहा जाता है। और ये जो झील है या फिर सागर है कजाकिस्तान व उज्बेकिस्तान से घिरा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेंगांग झील स्थित है, कहाँ पर स्थित है? भारत व नेपाल सीमा पर, भारत व चीन सीमा पर, या फिर भारत व भूटान सीमा पर, या फिर भारत व म्यांमार सीमा पर। तो ये जो अवस्थित है यह भारत व चीन सीमा पर है। Option number B is correct. Pangong झील यह भारत सीमा, भारत और चीन की सीमा पर स्थित है। भारत व चीन के मध्य वास्तविक नियंत्रण रेखा यहीं से गुजरती है। नेक्स्ट है, विश्व की सर्वाधिक खारे पानी की झील किस देश में अवस्थित है? आपके ऑप्शंस हैं साइप्रस, मंगोलिया, रूस या फिर तुर्की। तो गाइस जो करेक्ट आंसर है वह तुर्की है। Option number D is correct. वान झील तुर्की में स्थित यह विश्व स्थित है, यह विश्व की सर्वाधिक खारे पानी की झील है। निम्नलिखित में से कौन सी झील क्रेटर झील का उदाहरण है? आपके ऑप्शन हैं बैकाल झील, कैस्पियन सागर, पेगांग झील या फिर टोबा झील। देखिए सबसे पहले तो आंसर देख लेते हैं। आंसर है आपका डी, टोबा झील। ठीक है, टोबा झील इंडोनेशिया में स्थित यह क्रेटर झील का उदाहरण है। अब थोड़ा सा बता देती हूँ क्रेटर झील क्या है, हालांकि पहले सौ बार बता भी चुकी हूँ। जब ज्वालामुखी पर्वत का जो मतलब ज्वालामुखी विस्फोट होता है ना, तो उसमें क्या होता है, काफ़ी टाइम बाद इस तरीके से ऊपर एक मतलब एक गड्ढे टाइप के रूप में इधर एक क्रेटर बोलते हैं उसको एक्चुअल में, तो इस तरीके से बन जाता है। जब वो उसके अंदर पानी भर जाता है तो उसको हम क्रेटर झील का नाम दे देते हैं। ठीक है, पानी भरने से पहले इसको क्रेटर ही बोलते हैं केवल। ओके, नेक्स्ट है, निम्नलिखित में कौन एशिया की सबसे लंबी नदी है? आपके ऑप्शंस हैं यांग टी सी क्यांग, हुआंग हो, आमूर या फिर लीना। तो guys correct answer Yangtze Kiang है। Option number A is correct. Asia की सर्वाधिक लंबी नदियों का जो क्रम दे रखा है ना, वो देख लीजिए एक बार। इसको चांग जियांग भी कहते हैं यांग टी सी क्यांग को। उसके अलावा सेकेंड नंबर पर हुआंग हवांग हो है, इसको पीली नदी कहते हैं। थर्ड पर आमूर है और फोर्थ पर लीना है एंड उसके बाद मेकांग है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस नदी के पास दुनिया का सबसे ठंडा स्थान जिसका नाम है बरखोयांस्क स्थित है? आपके ऑप्शन हैं लीना, ओब, येनेसी या फिर आमूर। तो आपकी जो आंसर है ना वह लीना है। Option number A is correct. Lena, Ob तथा येनेसी नदियाँ रूस से निकलकर आर्कटिक महासागर में अपना जल गिराती हैं। लीना नदी के पास दुनिया का सबसे ठंडा स्थान है। कौन सा स्थान है? बरखोयांस्क। ऑप्शन नंबर ए जो है करेक्ट है। नेक्स्ट है, किसे पृथ्वी का शीत ध्रुव भी कहते हैं? आपके ऑप्शन है कश्मीर, तिब्बत, बरखोयांस्क या फिर एवरेस्ट। ठीक है, तो पृथ्वी का शीत ध्रुव कहा जाता है बरखोयांस्क को। Option number C is correct.
बरखोयांस्क साइबेरिया में स्थित है, इसे पृथ्वी का शीत ध्रुव भी कहते हैं। कौन दक्षिण पूर्व एशिया की सबसे लंबी नदी है? आपके ऑप्शंस हैं लीना, मेकांग, सालवीन या फिर आमूर। तो दक्षिण पूर्व एशिया की सबसे लंबी नदी जो है ना, उसका नाम है Mekong. Option number B is correct. Mekong नदी तिब्बत के पठार से निकलकर Myanmar, Thailand, Laos, Cambodia, Vietnam Vietnam से होकर बहती है और यह दक्षिण पूर्व एशिया में, एशिया की सबसे लंबी नदी है। नेक्स्ट है, किस नदी को दक्षिण पूर्व एशिया की गंगा कहा जाता है? आपके ऑप्शन हैं लीना, मेकांग, सालवीन या फिर आमूर। तो वह है Salween. Option number C is correct. Mekong नदी दक्षिण चीन सागर में अपना जल गिराती है, इसे दक्षिण पूर्व एशिया की गंगा कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन म्यांमार की सबसे लंबी नदी है? आपके ऑप्शंस हैं लीना, मेकांग, सालवीन या फिर आमूर। तो वह है guys Salween. Option number C is correct. Salween नदी तिब्बत के पठार से निकलकर दक्षिण पूर्व एशिया की तरफ बहती है। यह चीन व म्यांमार होते हुए मर्तबान की खाड़ी में अपना जल गिराती है। यह म्यांमार की सबसे लंबी नदी है। नेक्स्ट है, सुनहरा त्रिभुज किसके उत्पादन हेतु विश्व प्रसिद्ध है? आपके ऑप्शन है अफीम, सोना, कपास या फिर गन्ना। तो यह प्रसिद्ध है अफीम हे, उत्पादन हेतु। Option number A is correct. Golden या फिर सुनहरा त्रिकोण भी कह सकते हो या फिर गोल्डन ट्रायंगल भी कह सकते हो, वह क्षेत्र है जहाँ पर थाईलैंड, लाओस और म्यांमार की सीमाएं मिलती हैं। अब इसे ट्रायंगल क्यों कहा जाता है, कौन से तीन कंट्री हैं जो ट्रायंगल बनाते हैं, वो याद रखना है। यह क्षेत्र सालवीन नदी के पूर्व में स्थित है। किन नदी के दोआब को सुदूर पूर्व का चावल का कटोरा कहा जाता है? ऑप्शंस हैं लीना व मेकांग, लीना व ओब, सालवीन व इरावदी या फिर सालवीन व आमूर। ठीक है, तो करेक्ट आंसर है सालवीन व Irrawaddy. Option number C is correct. Salween और इरावदी नदी के दोआब को सुदूर पूर्व का चावल का कटोरा कहा जाता है। नेक्स्ट है, किस देश से आमूर नदी का उद्गम होता है? आपके ऑप्शन है रूस, मंगोलिया, चीन या फिर थाईलैंड। तो इसका जो उद्गम होता है वह मंगोलिया से होता है। Option number B is correct. Amur नदी मंगोलिया से निकलती है, वहाँ से यह पूर्व का रुख करती है। यहाँ यह चीन और रूस की सीमा पर बहती है। यह प्रशांत महासागर में अपना जल गिराती है। नेक्स्ट है, यांगटी सी क्यांग विश्व की कौन सी वी सबसे लंबी नदी है? आपके ऑप्शन है तीसरी, चौथी, पांचवी या फिर छठवीं। बात विश्व की हो रही है, अगर ऊपर प्रश्न आया होगा तो एशिया के बारे में बात हुई होगी। चलिए, तो आंसर है तीसरी। Option number A is correct.
यांगटी सिक्यांग चीन तथा एशिया की सबसे लंबी नदी है। क्या कहा था मैंने? ऊपर एशिया की बात हुई है और यह विश्व की तीसरी सबसे लंबी नदी है। उसके बाद प्रश्न बनता है एक और यांगटी सिक्यांग नदी से ही कि यांगटी सिक्यांग नदी को किस अन्य नाम से जाना जाता है। तो ये तो आपको ऊपर ही पता चल चुका है, तो अब तो कोई मतलब नहीं है बताने का, लेकिन ठीक है, जिन्होंने ध्यान से नहीं पढ़ा होगा वो फिर जान लीजिए। ऑप्शंस हैं आपके चांग जियांग, यांगसी और यांगजी, इन तीनों ही नामों से जाना जाता है। आंसर डी हो जाएगा। यांगटी सिक्यांग नदी को चांग जियांग या फिर यांगसी, नहीं नहीं नहीं, यांगसी या फिर यांगजी भी कहते हैं। यह सीकांग के पहाड़ी क्षेत्र जो कि तिब्बत पठार में है से निकलकर दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व दिशा की ओर बहती हुई पूर्वी चीन सागर या फिर पीला सागर कह सकते हो उसे में गिरती है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसको पीली नदी भी कहते हैं? आपके ऑप्शन है यांगटी सिक्यांग, हवांग हो, आमूर या फिर लीना। ऊपर बता चुकी हूँ, अब आपको पता होना चाहिए, एक एक्सप्लेनेशन में बताया है लेकिन यहाँ प्रश्न के रूप में फिर से दिया गया है। तो वह हवांग हो है, option number B is correct. Hwang Ho Tibet के पठार से निकलकर बोहाई की खाड़ी में अपना जल गिराती है, इसे पीली नदी भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस नदी को म्यांमार की जीवन रेखा भी कहते हैं? ऑप्शन है इरावदी, मेकांग, सालवीन या फिर आमूर। तो म्यांमार की जीवन रेखा कहा जाता है इरावदी को, option number A is correct. Irrawaddy नदी अराकान योमा पर्वत यानी कि म्यांमार में जो है, जो पार्ट है आपका, किसका पार्ट है? जो हिमालय वाला पार्ट है ना, वह यहाँ पर आके उसे अराकान योमा नाम दिया गया है। तो अराकान योमा पर्वत से निकल कर के यह मर्तबान खाड़ी में गिरती है, इसे म्यांमार, आगे क्या है, म्यांमार की जीवन रेखा भी कहते हैं, क्योंकि यहाँ की अधिकतर जनसंख्या इसी के मैदान में रहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यंगून शहर किस नदी के मुहाने पर स्थित है? आपके ऑप्शन है इरावती, इरावदी नॉट इरावती, मेघना, सालवीन या फिर बराक। तो करेक्ट आंसर जो है इरावदी ही है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। यंगून शहर व बंदरगाह इरावदी नदी के मुहाने पर स्थित है। चाओ फ्राया किस देश की प्रमुख नदी है? चीन, म्यांमार, जापान या फिर थाईलैंड। तो चाओ फ्राया जो है वह थाईलैंड की है प्रमुख नदी, option number D is correct. Chao Phraya नदी थाईलैंड की प्रमुख नदी है, इसके मुहाने पर थाईलैंड की राजधानी बैंकॉक स्थित है। नेक्स्ट है, महाबेली गंगा बहती है, कहाँ बहती है? नेपाल में, भूटान में, श्रीलंका में या फिर कंबोडिया में? तो यह बहती है श्रीलंका में, option number C is correct. Mahaweli Ganga Sri Lanka की एक नदी है। एल्बुर्ज तथा जेक्रोश पर्वत किस देश में स्थित है? कहाँ मैं लगाना है, कहाँ लग गया है? ऑप्शन है ईरान, इराक, रूस या फिर तुर्की। तो करेक्ट आंसर है ईरान में। एल्बुर्ज तथा जैक्रोश पर्वत ईरान में है। एल्बुर्ज पर्वत की सबसे ऊंची चोटी देवबंद है। नेक्स्ट है, अराकान योमा पर्वत किस देश में है? ऑप्शन है चीन, म्यांमार, जापान या फिर थाईलैंड। तो पता है सभी को, म्यांमार में है, आंसर बी हो जाएगा। ठीक है, अराकान योमा पर्वत म्यांमार में स्थित है। यह हिमालय का दक्षिणी विस्तार है। क्या कहा था हमने? कहा था ना पहले ही, जो हिमालय वाला जो पार्ट है वो नीचे की साइड इस तरीके से यहाँ आता है ना, तो उसको हम क्या कहते हैं? अराकान योमा। जो बंगाल की खाड़ी में पहले डूब गया है, उसके बाद आगे यह अंडमान निकोबार द्वीप समूह के रूप में दिखाई देता है। नेक्स्ट है, यूराल पर्वत किस देश में अवस्थित है? ऑप्शन है ईरान, इराक, रूस या फिर तुर्की। जिसने जियोग्राफी को थोड़ा सा ऊपर से ओड़ा ओड़ा भी पढ़ा है ना, वो भी बता देगा। ठीक है, इस आंसर तो रूस है, करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। यूराल पर्वत रूस में है। इसकी सबसे ऊंची चोटी गैरा नेरुआपा है, गौरा नेरुआपा है। क्या नाम है? ठीक है, तो करेक्ट आंसर क्या है? सी, रूस में। नेक्स्ट है आप लोगों का, किस मरुस्थल को ग्रेट साल्ट डेजर्ट भी कहते हैं? आपके ऑप्शन है दस्त ए कबीर, दस्त ए लुट, गोबी मरुस्थल या फिर तकला मकान। तो जो करेक्ट आंसर है गाइस वो है आप लोगों का Dasht e Kabir, option number A is correct. All right, Dasht e Kabir मरुस्थल ईरान में स्थित है, इसे ग्रेट सॉल्ट डेजर्ट भी कहते हैं। नेक्स्ट है, दस्त ए लुट मरुस्थल किस देश में स्थित है? तो यह अवस्थित है आप लोगों का ईरान में, option number A is correct. Dasht e Lut मरुस्थल पूर्वी ईरान में है, पूर्वी ईरान में है, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक सेकेंड, यस ये रहा। गोबी मरुस्थल का विस्तार किस देश में है? मंगोलिया, चीन, उपरोक्त दोनों या फिर इनमें से कोई भी नहीं। तो है ये दोनों में है, मंगोलिया और चीन में, आंसर सी हो जाएगा। गोबी मरुस्थल का विस्तार मंगोलिया व चीन में है, यह एक ठंडा मरुस्थल है। ठीक है, नेक्स्ट है, तकला मकान मरुस्थल कहाँ स्थित है? मंगोलिया, चीन, रूस या फिर थाईलैंड? ये चीन में है, option number B is correct. All right, ओके, तकला मता, मकान मरुस्थल जो है वह चीन में स्थित है। ऐसे ऐसे नाम बोल के मेरा कुछ, मेरी जीभ खराब ना हो जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस नदी को चीन का शोक कहा जाता है? यांगटी सिक्यांग, हुआंग हो या फिर आमूर या फिर लीना? तो गाइज करेक्ट आंसर जो है वो है आप लोगों का Huang Ho, option number B is correct. Huang Ho को चीन का शोक कहा जाता है। निम्नलिखित में से किस देश में यूफ्रेटस व टिग्रिस नदियां बहती हैं? ईरान, इराक, रूस या फिर तुर्की? तो ये बहती हैं इराक में, नहीं तुर्की में, सॉरी इराक क्यों बोल रही हूँ, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। इराक में यूफ्रेटस व टिग्रिस नदियां बहती हैं। इराक की राजधानी बगदाद टिग्रिस नदी के तट पर स्थित है। थर्टी टू क्वेश्चन थे जो बचे थे, कंप्लीट कर लिए हैं हमने। नेक्स्ट ये है पीडीएफ की थोड़ी सी चीज़ डिस्कस कर देती हूँ। पूरी टेस्ट सीरीज मिले, टेस्ट सीरीज़ ही मिलेगी, ये वन डे एग्जाम की टेस्ट सीरीज़ है। साइट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ जाकर विजिट कीजिए, सारे कोर्स की इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। अगर वहाँ नहीं जा सकते, आपको थोड़ा सा भी कष्ट है तो आप इस नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं, ठीक है। So okay, thank you so much for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ख्याल रखिए अपना भी और दूसरों का भी।